हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे <clears throat> आज की जो है तमाम जो डिफरेंट तरह के अपडेट्स हैं, जिसमें कि OROP से जो रिलेटेड अपडेट है उसके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा दोस्तों मिनिमम सैलरी और फिटमेंट फैक्टर का जो बहुत दिनों से पेंडिंग डिमांड चल रही है उसके ऊपर बात करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों 7th pay commission से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है उसके बारे में बात करेंगे। और अभी बेसिकली दोस्तों ECHS में जो है कुछ चेंजेस आए हैं उसके बारे में बात करेंगे और साथ ही साथ जो है pensioners और फैमिली pensioners के लिए जो अपडेट्स हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं इन सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों OROP से लेटेस्ट अपडेट जो कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं उसमें यह है कि कल जो है जो सिक्स अगस्त को जो हियरिंग थी उसमें जो है OROP केस का लिस्टेड नहीं था, क्योंकि ऑलरेडी जो है अयोध्या टेम्पल का जो केस चल रहा है उसकी वजह से जो है काफ़ी ज़्यादा जो है भीड़ है। तो अभी जो एक्स सर्विस मूवमेंट है उनकी तरफ से जो अपडेट ये आया हुआ है कि चेक किया जा रहा है कि जो नेक्स्ट डेट वो कब मिलेगी, क्योंकि वो नेक्स्ट डेट के बेस पे ही पता चल पाएगा कि अगली प्रोसीडिंग क्यों कब होगी। ये वाली हियरिंग इसलिए इंपॉर्टेंट थी क्योंकि इस हियरिंग में बेसिकली जो है सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था कि जो भी एनॉमलीज हैं उसको गवर्नमेंट फिक्स करे, उसके बाद से हम इसको प्रोसीड करेंगे। अल्टीमेटली एक बहुत अच्छा चांस था, बट स्टिल जो अभी जो लेटेस्ट अपडेट आ रहा है कि जिसमें कि भी देखा जा रहा है कि नेक्स्ट डेट हमें नेक्स्ट हियरिंग डेट कब मिली है, और ये कोशिश की जा रही है कि नेक्स्ट हियरिंग डेट जो है जल्द से जल्द मिले, जिससे कि जो OROP की लॉन्ग अवेटेड जो इश्यूज़ हैं उसको रिजॉल्व किया जा सके। इसके अलावा दोस्तों minimum salary, fitment factor, NPS को हटाने का और जो ओल्ड पेंशन स्कीम को लगाने दोबारा से जो है शुरू करने के लिए जो मुहिम काफ़ी टाइम पहले शुरू की गई थी, बीच में जो है मिनिमम सैलरी और फिटमेंट फैक्टर लगभग लगभग जो है इसके बारे में कोई डिस्कशन नहीं हो रहा था कि क्योंकि काफ़ी लॉन्ग पेंडिंग डिमांड है, बट स्टिल जो है गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी एक्शन नहीं हुआ। तो एक बार दोबारा से जो है NJCA, जैसा कि आप सब जानते हैं कि national joint council of action जो है वो इन चीज़ों को जो है आगे बढ़ाती है, वो इन चीज़ों को जो है गवर्नमेंट तक ले जाती है। तो अभी जो है एक महीने की जो है पूरा का पूरा जो उन्होंने कार्यक्रम निकाला है, जिसके थ्रू जो है इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट करने के लिए एक प्रॉपर जो है प्रोग्राम बनाया गया है कि किस तरीके से अपनी बातों को जो है जो मेन मेन मुद्दे हैं उनको किस तरीके से गवर्नमेंट तक लिया जाया जाए, और वो अगस्त से लेकर सितंबर तक जो है प्रॉपर इसमें जो है आ, काम करेंगे जिससे कि जल्दी से जल्दी इसको इम्प्लीमेंट किया जा सके। इम्प्लीमेंट होता है ये नहीं होता इसका तो किसी को नहीं पता, क्योंकि अगर हम बात करें तो पहले भी ये सब बातें होती रही हैं। पहले भी एन जे सी ए ने काफ़ी कोशिश की। अगर हम जनवरी की बात करें तो एन जे सी ए ने जनवरी में गवर्नमेंट के साथ मीटिंग की थी, उस टाइम पे जो है डी ए को जो है सिर्फ चार परसेंट बढ़ा के मिनिमम सैलरी फिटमेंट फैक्टर के ऊपर कोई भी डिसीजन नहीं लिया गया था। तो अल्टीमेटली होपफुली ये है कि अब दोबारा से एक बार फिर शुरू किया जा रहा है, क्योंकि 7th pay commission की लॉन्ग पेंडिंग डिमांड वो भी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए, तो वो जल्दी से जल्दी पूरी होनी चाहिए। इसके अलावा दोस्तों pensioners और फैमिली pensioners के लिए जो है जो लाइफ सर्टिफिकेट से रिलेटेड अपडेट ये है कि pensioners जो है अब लाइफ सर्टिफिकेट अक्टूबर के महीने में भी जमा कर सकते हैं, क्योंकि नवंबर के महीने में बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाती है। तो आप जो है अक्टूबर में ही अपना लाइफ सर्टिफिकेट जमा करें जो कि वैलिड होगा अप टू नवंबर तक। तो दोस्तों ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट सभी pensioners के लिए, सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए और 7th pay commission से रिलेटेड अपडेट। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this.